नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube Channel पे। All terms you should know before construct a bridge. हमारे YouTube Channel पर काफ़ी सारे वीडियो हमने रोड कंस्ट्रक्शन के लिए अपलोड किए हैं, जिनकी हेल्प से आपने काफ़ी कुछ सीखा है। आपके कमेंट्स भी आते हैं और कई कमेंट्स उनमें ये भी आते हैं कि सर ब्रिज कंस्ट्रक्शन को लेके भी कुछ वीडियो बनाई जाएँ। तो डियर फ्रेंड, आपके उन कमेंट्स के जवाब में मैं ये आज की वीडियो बना रहा हूँ। रात का लगभग एक बज चुका है और अपने बिजी शेड्यूल से टाइम निकाल कर ये कंटेंट मैंने आपके लिए कलेक्ट किया है, सारा बनाई है। तो इसके लिए आपसे मेरी बस रिक्वेस्ट यही है कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और आप चाहेंगे कि फ्यूचर में और ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को दूसरे फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कर देना। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। डियर फ्रेंड, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। All terms you should know before construction of a bridge. Bridge की कंस्ट्रक्शन के पहले कौन-कौन सी बातें हमें ध्यान में रखनी होती हैं। तो कुछ डेफिनेशंस की हेल्प से हम समझेंगे डियर फ्रेंड कि क्या होती हैं, कैसे दिखती हैं। जैसे में अबुटमेंट है, अप्रोच है, अप्रोच स्लैब है, ये कहाँ होती हैं, कैसे दिखती हैं, इनका काम क्या होता है, इनके बारे में हम ब्रीफ डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हमारा नंबर वन पे है एबुटमेंट। एबुटमेंट क्या होता है डियर फ्रेंड? तो एबुटमेंट की अगर डेफिनेशन को हम समझें यहाँ पर, abutment is a sub structure component which support the end of a superstructure and retains part of whole of the bridge approach fills. इसको मैं सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाता हूँ। देखो, ये एक ब्रिज है डियर फ्रेंड, यहाँ पर एक ब्रिज का ड्राइंग मैंने आपको दिखाया है। इसको मैं थोड़ा आपको इनलार्ज करके समझाता हूँ। ये हमारा एक ब्रिज है, ओके, ये हमारा एक ब्रिज है। अब ये जो आप ग्राउंड लेवल देख रहे हैं, ग्राउंड लेवल मतलब जो हमारा ज़मीनी सतह है उसको हम ग्राउंड लेवल बोलते हैं। ये ग्राउंड लेवल की लाइन यहाँ पर दी हुई है। यहाँ पर अभी हम चर्चा कर रहे हैं एबुटमेंट की, ठीक है। तो जो ग्राउंड लेवल के नीचे जो हम बनाते हैं, जो हम फाउंडेशन बनाते हैं, जिस पर कि हमारा सारा जो ब्रिज है वो रेस्ट करता है, ठीक है, ये फाउंडेशन हो गए। अब अबुटमेंट्स क्या कहलाती हैं डियर फ्रेंड? अबुटमेंट्स जो होती हैं, कोई भी ब्रिज होता उसके जो दोनों कॉर्नर्स हैं, जो हमारा एक कॉर्नर ये हो गया और सेकंड कॉर्नर ये हो गया, ये दोनों कॉर्नर्स हैं, ठीक है। और यहाँ पे भी हमारी रोड होती है और यहाँ पर भी हमारी रोड होती है। तो इन दोनों कॉर्नर्स पे जो एंड वॉल्स होती हैं उनको जनरली हम अबुटमेंट नाम से पुकारते हैं डियर फ्रेंड, ठीक है। तो जो अबुटमेंट्स जो होती हैं वो हमारे फाउंडेशन के ऊपर और जो हमारा सुपर स्ट्रक्चर है, सुपर स्ट्रक्चर क्या होता है डियर फ्रेंड? ये जो हमारी पेडस्टल है, ये जो हमारी स्लैब है, इसके नीचे का पार्ट और फाउंडेशन के ऊपर का पार्ट, ये हमारा सब स्ट्रक्चर कहलाता है। तो अबेटमेंट जनरली हमारी सब स्ट्रक्चर में आती है और ये इस पे जो हमारा सुपर स्ट्रक्चर का पूरा लोड है वो इस पे रेस्ट होता है। तो ये हमारी कहलाती है अबेटमेंट। और ये बोथ एंड्स पे, जो हमारे ब्रिज की बोथ एंड्स है वहाँ पर ये बनाई जाती है, उन वाल्स को हम बोलते हैं अबुटमेंट्स। एक इमेज की हेल्प से मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखो ये हमारा ब्रिज का एक एंड ये है, एक एंड ये है। तो ये जो हमारा देख रहे हैं आप, जो बक, ये जो बॉक्स बकेट टाइप का देख रहे हैं, ये हमारी कहलाती है अबुटमेंट। ओके, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं अप्रोच। अप्रोच क्या होती है डियर फ्रेंड? तो देखिए जैसे ये हमारा कोई ब्रिज है तो इस ब्रिज की एक अबुटमेंट ये हो जाएगी और दूसरी अबुटमेंट इस दूसरे कॉर्नर पे हो जाएगी, ठीक है। तो इस ब्रिज को, इस होल ब्रिज को हमारे जो रोड है, जो हमारी रोड चली हुई आ रही है, उस रोड से जोड़ने के लिए जो एक ट्रांजिशन पाथ होता है वो कहलाती है अप्रोच, ठीक है। यानी कि जो हमारी रोड है उस रोड को ब्रिज से कनेक्ट करने वाला जो हिस्सा होता है वो कहलाता है अप्रोच, ठीक है। जो कि आप, ये हमारा ब्रिज पार्ट है और ये हमारा इतना पार्ट क्या कहलाता है अप्रोच। और अगर इमेज होंगी तो मैं आपको दिखा सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। जैसे ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये हमारा ब्रिज यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये हमारा रोड वाला पार्ट है। तो जो हमारे रोड और जो ब्रिज इसके बीच का जो हिस्सा है वो कहलाता है अप्रोच। थर्ड है अप्रोच स्लैब। अब यहाँ पर ये आपको समझने की जरूरत होती है dear friend. An approach slab is a transition slab of reinforced concrete laid on immediate approaches to a bridge with one end resting on dirt wall और अबटमेंट। अब यहाँ पर आप समझिए, देखो डियर फ्रेंड, ये तो हमारा हो गया अबटमेंट। अब, अब यहाँ पर आप देख रहे हो डियर फ्रेंड कि ये तो हमारा सुपर स्ट्रक्चर है जो स्लैब है। अब स्लैब तो हमारी पूरी तरीके से कंक्रीट की बनी हुई है, इसलिए यहाँ पर सेटलमेंट होने का कोई चांसेस नहीं होता है। अब यहाँ पर जो अबुटमेंट होती है, अबुटमेंट का जो इतना वाला हिस्सा होता है ना, इसमें आप क्या करते हैं, अर्थ का फिलिंग करते हैं। तो अर्थ का फिलिंग करने, जब इतना हाइट तक आप अर्थ का फिलिंग करेंगे डियर फ्रेंड, तो धीरे धीरे क्या होती है, सेटल होती है। इसलिए क्या होता है, जो इतना हिस्सा है, ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप इतना वाला पार्ट देख रहे हैं डियर फ्रेंड, यहाँ पर क्या करते हैं हम आरसीसी की एक स्लैब डाल देते हैं। आरसीसी का एक स्ट्रक्चर यहाँ पे इतने पोर्शन में बना देते हैं। मैं आपको एक इमेज की हेल्प से भी दिखा देता हूँ तो आपको ये इजीली समझ में आ जाएगा। देखो यहाँ पर ये हमारा ब्रिज है और ये हमारी क्या है, ये अप्रोच है। अब इस अप्रोच को इस ब्रिज से जोड़ने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक आरसीसी का एक स्लैब डाल देते हैं। यही हमारी क्या कहलाती है, अप्रोच स्लैब कहलाती है। इसका काम क्या होता है डियर फ्रेंड, यहाँ पर जो हमारी अबटमेंट वॉल है और ये हमारा जो रोड है, इसके जब हमारा रोड से हमारा कोई ट्रैफिक सीधा एबटमेंट पे जाएगा तो वहाँ पर थ्रस्ट इम्पोज होगा या हमारे सडन लोड इम्पोज होंगे, जिससे हमारी अबटमेंट को डैमेज हो सकता है। इसलिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, आरसीसी की स्लैब डाल देते हैं। यही हमारी आरसीसी की स्लैब है जो अप्रोच स्लैब कहलाती है। ये जनरली रेस्ट करती है कहाँ पर, ये जो हमारा अबुटमेंट है, अबुटमेंट की जो रिटेनिंग वॉल है, इसको हम क्या बोलते हैं, ब्रैकेट, इस पर ये रेस्ट करती है। ये जो देखा है डर्ट वाल भी आप इसको बोलते हैं, जो हमारा ये वाला हिस्सा है ये हमारा डर्ट वाल कहलाता है। डर्ट वाले अबुटमेंट वाल पर ये रेस्ट करती है। चलिए चौथे नंबर हम बात करते हैं बेयरिंग। बेयरिंग क्या होते हैं? Bearing is a part of a bridge structure which bears directly all the forces from the superstructure above and transmit the same to the supporting substructure. इसको हमारी सिंपल भाषा में हम समझते हैं। देखो ये हमारा क्या है, ये हमारे अबुटमेंट्स हैं, ठीक है। ये दोनों हमारे क्या, एक ए वन हो गया, ये ए टू हो गया, ये हमारा स्लैब हो गया। अब यहाँ पर आप एक चीज़ देख रहे होंगे डियर फ्रेंड, ये जो हमारी स्लैब है ये डायरेक्ट इस एबटमेंट के ऊपर नहीं रखी हुई रखी हुई है। यहाँ पर एक चीज़ आपको दिखेगी जो कि अबुटमेंट और स्लैब के बीच में क्या कर रही है, इस स्लैब को होल्ड रख होल्ड करके रखी हुई है, जिससे क्या होता है, जो हमारा स्लैब का लोड होता है वो एक इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है किस पे, हमारे एबुटमेंट पे, और उस एबुटमेंट से ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है फाउंडेशन पे। अगर हम इस स्लैब को डायरेक्ट यहाँ पर रख देंगे, डायरेक्ट भी रख सकते हैं, लेकिन अगर हमें मालूम हो कि हमारे स्लैब पर काफ़ी हैवी ट्रैफिक है, वाइब्रेशंस बहुत अधिक आने वाले हैं, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, फिर बेयरिंग को बेयरिंग को इंस्टॉल कर देते हैं, जिससे कि जो बेयरिंग जो होती है डेफिनेटली ये फ्लेक्सिबल होती है, जिससे अगर स्लैब पे हमारे वाइब्रेशंस आने वाले हैं तो ये जो उन वाइब्रेशन को, उस शॉक्स को क्या करती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। इसलिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, बेयरिंग को इंस्टॉल कर देते हैं।
नेक्स्ट है ब्रिज। ब्रिज क्या होता है? A bridge is a structure having a total length of above six metre for carrying traffic और other moving loads across a channel, depression, road और रेलवे ट्रैक और एनी अदर ऑब्स्ट्रक्शन। देखो ब्रिज की डेफिनेशन यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ। ब्रिज क्या होता है डियर फ्रेंड? ब्रिज एक स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर बोले तो एक फ्रेम्ड स्ट्रक्चर, आरसीसी स्ट्रक्चर होता है जो कि किसी भी कैनाल पर, रेलवे लाइन पर या किसी भी हमारे जो रोड है या कोई ट्रैफिक के ऊपर हमें ट्रैफिक उसके नीचे से निकालना है तो एक हम क्या बोलते हैं यहाँ पर एक पैसेज प्रोवाइड कर देते हैं। तो ब्रिज और culvert यहाँ पर दो बातें आती हैं। ब्रिज किसको बोलते हैं? अगर उसकी जो लेंथ है वो सिक्स मीटर से ज़्यादा है तो वो ब्रिज की कैटेगरी में आ जाएगा, और अगर उसकी लेंथ सिक्स मीटर से कम हो रही है तो वो culvert की कैटेगरी में आ जाता है। फिर आता है कैम्बर क्या होता है? Camber is a transverse inclination given to the cross section of the carriageway so as to ensure it proper drainage. एक इमेज की हेल्प से मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो ये हमारी ब्रिज की टॉप सरफेस है और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, स्लोप चेक कर रहे हैं। जो हमारी ये ब्रिज की टॉप सरफेस है ये थोड़ी स्लोप में आपको यहाँ पर दिख रही होगी। देखो ये स्लोप यहाँ पर हम मेजर कर रहे हैं। ये क्यों दिया जाता है डिफरेंट? क्योंकि जब बारिश का पानी इस ब्रिज के ऊपर गिरता है तो वो ड्रेन ऑफ हो जाए। अगर इसमें हम कैम्बर नहीं देंगे तो सारा पानी यहाँ पर कलेक्ट हो जाएगा और अगर पानी यहाँ पे कलेक्ट होगा तो एक्सीडेंट भी होंगे और काफ़ी हमारे एक्सीडेंट तो होंगे ही, साथ में हमारा जो स्ट्रक्चर है वो भी ख़राब हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कॉजवे। कॉजवे क्या होती है? Causeway is a paved submersible structure with और विथआउट ओपनिंग, या इनको हम बेंड्स भी बोलते हैं, which allow flood water to pass through and over and और ओवर इट। देखो अभी ब्रिज तो आप समझ गए, जो सिक्स मीटर से बड़ा स्ट्रक्चर है जो कि हमारे नदी नालों पे या रेलवे क्रॉसिंग या किसी भी ट्रैफिक पैसेज को प्रोवाइड कराने के लिए बनाया जाता है। अगर उसकी लेंथ सिक्स मीटर से ज़्यादा है तो ब्रिज कहलाता है। अब कॉजवे क्या होती है? कॉजवे देखो ये इस प्रकार के स्ट्रक्चर जो कि क्या करते हैं, कई जगह ऐसी हमारे सड़कों में स्थिति बनती है जहाँ पर कि बहुत कम पानी कुछ समय के लिए, एक दो दिन के लिए या कोई बारिश हो जाती है तो उतने ही समय के लिए कुछ छोटे मोटे नाले हैं तो वहाँ पर वो पानी निकलता रहता है। तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, इस प्रकार के स्ट्रक्चर को बना देते हैं। ये स्ट्रक्चर क्या करते हैं डियर फ्रेंड्स, अगर थोड़ा बहुत पानी है तो ये उसके नीचे से निकल जाता है, और अगर थोड़ी देर के लिए मान लीजिए हैवी बारिश हो जाए तो एक दो घंटों के लिए क्या होता है, पानी इसके ऊपर से भी निकल सकता है। तो इस प्रकार के स्ट्रक्चर कहलाते हैं कॉजवे। फिर आता है चैनल्स क्या होते हैं। देखो, channel is a natural और आर्टिफिशियल वाटर कोर्स। कोई भी पानी एक प्रॉपर लाइन के थ्रू जब किसी ड्रेनेज सिस्टम में मिलता है तो वो चैनल कहलाता है। कोई भी रिवर है वो एक प्रॉपर लाइन प्रॉपर स्ट्रीम से आ रही है तो वो क्या कहलाती है, एक चैनल कहलाती है। यानी वाटर का कोई भी सोर्स है, वाटर की कोई भी एक आप लाइन समझिए, कोई भी एक स्रोत समझ लीजिए, उसको हम क्या करते हैं, चैनल के नाम से बुलाते हैं। फिर आता है क्लियरेंस। क्लियरेंस क्या होता है? Clearance is the shortest distance between the boundaries at specified position of a bridge, underpass, overpass. देखो इसके बारे में आपको समझा देता हूँ। क्लियरेंस क्या होता है? The shortest distance between the boundaries at the specified position of a bridge, underpass और ओवरपास। अब यहाँ पर हम बात करते हैं तो यहाँ पर क्लियरेंस से क्या कहना इनका पड़ रहा है। तो क्लियरेंस का मतलब ये होता है डियर फ्रेंड, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ये समझ लेते हैं हम पाँच मीटर है, ठीक है, और ये समझ लेते हैं हम सेवन मीटर है। तो इसका क्लियरेंस क्या हो जाएगा? सो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है किसी भी दो पॉइंट्स की, या ये पूरा एक कंटिन्यूअस अगर यहाँ पर स्लैब होती तो ये जो डिस्टेंस होती ये मान लीजिए बीस मीटर हो गई, ठीक है, और ये हो जाएगी पाँच मीटर। तो यहाँ पर क्लियरेंस क्या हो जाएगा, पाँच मीटर। तो जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो हमारी कहलाती है क्लियरेंस। दसवां नंबर है कॉफर डैम। तो कॉफर डैम क्या होता है India friend? Coffer dam is a temporary structure built for the purpose of excluding water और soil from working area to permit construction without the need for excessive pumping. Coffer dam का मतलब आप समझिए। देखो अब आप यहाँ पर देख रहे हो कि चारों तरफ ये जो हमारी नदी है इसमें काफ़ी सारा पानी आ गया। अब ऐसे सिचुएशन में अगर आपको यहाँ पर स्लैब की कास्टिंग करनी है, फाउंडेशन बनाना है, पियर की कास्टिंग करनी है, तो आप वो नहीं कर पाएंगे। तो आप ऐसी सिचुएशन में क्या करते हैं डियर फ्रेंड, यहाँ पर कुछ एरियाज में क्या करेंगे आप, मान लीजिए जैसे हम पूरा ब्रिज एक साथ तो बनाते नहीं हैं, पहले हम क्या करेंगे, आधा आधा या पार्ट्स वाइज ब्रिज बनाते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर कुछ हिस्से में मिट्टी का या किसी भी प्रकार के ऑब्स्ट्रक्शन बना देते हैं, स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिससे यहाँ पर क्या होता है, ये पानी यहाँ पर आना बंद हो जाता है। तो इसी को हम क्या, किस नाम से बुलाते हैं, कॉफर डैम के नाम से। जो टेम्परेरी स्ट्रक्चर होते हैं जो पानी को रोकते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं, कॉफर डैम कहलाते हैं। इलेवन अगला है क्रैश बैरियर। क्रैश बैरियर क्या कहलाते हैं डियर फ्रेंड, देखो ये जो बनाए रेलिंग्स जो होती है ना डियर फ्रेंड, ये रेलिंग्स ही आप क्रैश बैरियर कहलाती हैं। जनरली क्रैश बैरियर हमारे मेटल बीम के भी होते हैं, तो जो मेटल बीम क्रैश बैरियर होते हैं इसको आप जनरली रेलिंग के नाम से बुलाते हैं और इसका काम एक क्रैश बैरियर के तौर पे भी लिया जाता है। ये डेफिनेशन हम समझते हैं। A barrier provided at the side of carriageway designed to reduce the risk of serious accident by guiding the errant vehicle back on the road. ठीक है, कहाँ पर, कैरेजवे पर जो बनाए गए हैं। ठीक है, provided at the side of carriageway. Barrier, जो बैरियर आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये हमारे बैरियर्स हैं बहुत साइड जो कैरेजवे पर बनाए गए हैं, ये क्या कहलाते हैं, क्रैश बैरियर। अगला है कलवर्ट्स, तो मैंने आपको बता दिया था कलवर्ट्स क्या होते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर जिनकी लेंथ 6 मीटर से कम होती है, जो कि वाटर को क्रॉस ड्रेनेज प्रोवाइड करते हैं, किसी भी पैसेज को प्रोवाइड करते हैं, किसी व्हीकुलर पैसेज को प्रोवाइड करते हैं, और जिनकी लेंथ क्या होती है, 6 मीटर से कम होती है, वो हमारे कलवर्ट्स की कैटेगरी में आते हैं। अगला नंबर है डर्ट वॉल का। तो डर्ट वॉल क्या होती है, dirt wall is a vertical wall projecting from abutment cap to prevent spill of earth, pavement material and also to support approach slab. अब मैं आपको डर्ट वॉल का थोड़ा सा यहाँ पर यूज बताता हूँ क्या होती है। देखो ये आप देख पा रहे होंगे अगर डियर फ्रेंड, तो यहाँ से हम्म, कलर मैं चेंज कर लेता हूँ, ठीक है, ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये हमारी क्या है, एबटमेंट है, ठीक है, ये हमारी एबटमेंट है। एबटमेंट तो हालाँकि पूरी ही है, लेकिन एबटमेंट में भी एक कंपोनेंट होता है डर्ट वॉल का। क्या होता है, यहाँ तक जो हमारा होता है ये वाला हिस्सा, यहाँ पेडेस्टल बना हुआ होता है, ये जो आप देख रहे हैं ऐसे ही पेडेस्टल इस तरह भी बने हुए हैं। तो इन पेडेस्टल से लेके जो हमारी टॉप स्लैब है वहाँ तक एक डर्ट वॉल प्रोवाइड की जाती है। एक वॉल जो एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर जो कि इसी में मोनोलिथिक होता है, इसको हम डर्ट वॉल के नाम से बुलाते हैं। डर्ट वॉल क्या करती है, जब आप यहाँ पर मिट्टी का भराव कर देते हैं डियर फ्रेंड, यहाँ पर चारों तरफ आप मिट्टी भर देंगे तो इस मिट्टी के लिए ही रोकने से, ठीक है, इस मिट्टी को, इस मिट्टी को इस स्ट्रक्चर के ऊपर गिरने से ये डर्ट वॉल रोकती है। और भी मैं इमेज से आपको समझाता हूँ। देखो ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं, ये वाला जो पोर्शन है ये आपका क्या कहलाता है, डर्ट वॉल कहलाता है। यहाँ पर क्योंकि इसके पीछे आप अर्थ का फिलिंग कर देंगे, इस अर्थ की फिलिंग को यहाँ पर गिरने से ये डर्ट वॉल रोकती है। फिर है इफेक्टिव लीनियर वाटरवे। क्या होता है? Effective linear waterway is the total width of waterway of a bridge at highest flood level minus the effective width of obstruction. अब देखो यहाँ से ही आप समझ लीजिए, अगर आप देख पा रहे होंगे तो पानी हमारा यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ तक चल रहा है। तो ये जो पूरी अगर लेंथ आप मेजर करेंगे डियर फ्रेंड, तो ये हमारी कहलाती है वाटरवे। ओके, अब इस वाटरवे से भी इफेक्टिव वाटरवे क्या है, तो जब हम ये जो ऑब्स्ट्रक्शन है, जैसे ये पियर है, ये पियर है, ये अबटमेंट वॉल है, इनकी विड्थ जब आप इसमें से माइनस कर देंगे तो जो आपकी लेंथ बचेगी वो आपकी इफेक्टिव वाटरवे कहलाएगी। फिर है फ्लाईओवर। तो फ्लाईओवर आप समझते हैं, a bridge over another road for allowing traffic without interruption with its approach on both side. मतलब कि कोई सड़क है, उस सड़क पे से जो ट्रैफिक चल रहा है उस ट्रैफिक को बिना डिस्टर्ब किए हम उसके ऊपर एक ऐसा ब्रिज बना दें जो कि उसके ऑब्स्ट्रक्शन में आने वाले ट्रैफिक को बिना किसी प्रॉब्लम क्रिएट किए उस ट्रैफिक को आगे बढ़ा सके, तो वो क्या कहलाता है, हमारा फ्लाईओवर कहलाता है। फिर है फुट ओवर ब्रिज। सड़क के ऊपर जो हमने देखा वो कई प्रकार के स्टील के स्ट्रक्चर बनाए जाते हैं, जिनके लिए जो पेडेस्ट्रियन है वो उस फुट ओवर ब्रिज को यूज करके उस रोड को पार करते हैं। ठीक है, तो उसको हम क्या कहलाते हैं, फुट ओवर ब्रिज कहते हैं, जो कि पेडेस्ट्रियन की सुविधाओं के लिए बनाया जाता है। फिर आता है अफ्लेक्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स है डियर फ्रेंड। एफ्लेक्स क्या होता है? Afflux is the rise in the flood level of the channel immediately on the upstream of a bridge as a result of obstruction to natural flow caused by the construction of a bridge and its approaches. अब यहाँ पर भी आप इसको समझ सकते हैं। देखिए डियर फ्रेंड, जैसे यहाँ पर हमने क्या किया है, एक ब्रिज से कंस्ट्रक्शन यहाँ पर कर दिया है, ठीक है। ये हमारा ब्रिज से कंस्ट्रक्शन यहाँ पर हो गया डियर फ्रेंड। अब ये नदी का पानी यहाँ से इस तरफ को जा रहा है। तो जब यहाँ पर ब्रिज नहीं था डियर फ्रेंड, तो क्या था, ये पानी बह जाता था। अब यहाँ पर हमने क्या किया, ये ब्रिज बना दिया है। अब ब्रिज बनने से यहाँ पे क्या हो, इस पानी के रास्ते में ऑब्स्ट्रक्शन आ गई है, रुकावट आ गई है। तो इस रुकावट के कारण क्या होगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जो पानी रहेगा उसका लेवल थोड़ा सा इमीडिएटली बढ़ जाता है। तो जो इमीडिएटली जो उसके फ्लड लेवल में या उसकी जो हाइट में इंक्रीमेंट होता है, वही हमारा क्या कहलाता है, एफ्लक्स कहलाता है। फिर है foundation. Foundation is that part of a bridge structure which is in direct contact with and transmitting load to the founding strata. जैसा कि मैंने बताया था डियर फ्रेंड, जो हमारा फाउंडेशन होता है वो हमारे ग्राउंड लेवल के नीचे का जो हिस्सा, जो हमारा ये वाला हिस्सा जिसे हम फुटिंग भी बोलते हैं, इस फुटिंग को फाउंडेशन बोला जाता है। ये जो काम करता है, जो सारा हमारा ब्रिज है, जो हमारा सब स्ट्रक्चर है, सुपर स्ट्रक्चर है, उसका जो लोड है या जो ट्रैफिक है उसको क्या करता है, डायरेक्ट हमारे अर्थ पे ट्रांसफ़र कर देता है। तो ये हमारी फाउंडेशन कहलाती है। फिर है फ्री बोर्ड, काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स है और इंटरव्यू में भी आपसे पूछी जाएगी। Freeboard at any points is the difference between the highest flood level after allowing for afflux if any and the in and the formation level of road embankment on the approaches or top level of guide bunds at that point. समझिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। फ्री बोर्ड क्या होता है, एक आपको पिक्चर की हेल्प से मैं यहाँ पर समझाता हूँ। सपोज कीजिए डियर फ्रेंड कि ये जो ब्रिज है, बारिश हो गई है और यहाँ पर पानी क्या हो रहा है हमारा, इस लेवल तक बह रहा है, ठीक है। तो अब आप देखेंगे डियर फ्रेंड, जो हमारी स्लैब का बॉटम है और जो हमारा पानी है, अब यहाँ पर एक चीज़ आपको और कंसीडर करना है, यहाँ पर अफ्लक्स को भी कंसीडर करना है। तो अफ्लक्स होने पर मान लीजिए जो हमारा वाटर लेवल है इस पोजीशन पे इस लेवल तक बह रहा है, तो एफ्लक्स होने के बाद वो हो सकता है इस लेवल तक आ जाए, ठीक है। एफ्लक्स यानी कि आप इसको हाईएस्ट फ्लड लेवल भी बोल सकते हैं उस ब्रिज के एस्पेक्ट में। तो इस एफ्लक्स के लेवल और हमारा जो स्लैब का तो बॉटम लेवल है उसके बीच की जो एक गैप हम लेते हैं, जो एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बीच का जो स्पेस लेते हैं, ये हमारा कहलाता है free board. Free board generally एक से डेढ़ मीटर तक लिया जाता है। जो हमारे ब्रिजेस हैं उनमें एक से डेढ़ मीटर तक हम फ्री बोर्ड लेके चलते हैं। नेक्स्ट है फुल सप्लाई लेवल या FSI। Full supply level is the water level corresponding to the full supply of canal. अब ये थोड़ा कैनाल के बारे में यहाँ पे चर्चा हो रही है डियर फ्रेंड। इनका कहने का मतलब क्या है, कोई अगर कैनाल है तो उसकी जो कैपेसिटी के अकॉर्डिंगली जो उसका जो वाटर लेवल है, उस वाटर लेवल के अगर अगेंस्ट वो सप्लाई कर रही है तो वो उसका फुल सप्लाई लेवल कहलाता है। तो डियर फ्रेंड, इस वीडियो के पहले पार्ट में इतने ही हम लगभग 20 पॉइंट्स पे हमने डिस्कस की है। ऐसे ही लगभग 60 पॉइंट्स मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, जो कि आने वाले और वीडियो में मैं आपके साथ में लेकर आऊँगा। पूरी तरीके से फील्ड के जो इमेजेस हैं उनकी हेल्प से मैं आपको समझाऊँगा। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है डियर फ्रेंड, इसलिए आगे भी जो वीडियो आएंगी अगर आपको उसके नोटिफिकेशन चाहिए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा, जिससे कि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच सके। इसलिए चलता हूं डियर फ्रेंड, आज की वीडियो बस इतना ही। फिर से मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata, take care and good bye.